नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। हमने कुछ टॉपिक्स कर लिए थे, कॉम्प्लेक्स नंबर चल रहा है हमारा, और कुछ टॉपिक हम कर चुके थे, ठीक है। हम, हमें पता लग गया कि कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होता है, ठीक है। कॉम्प्लेक्स नंबर्स को ऐड कैसे करते हैं, सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, मल्टीप्लाई कैसे करते हैं और डिवाइड कैसे करते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर को, ठीक है। ये चार ऑपरेशन हमने सीखे। फिर हमने सीखा था एडिटिव इनवर्स क्या होता है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, ठीक है। अब हमें उससे आगे बढ़ना है, ठीक है। तो उस पर बेस कुछ क्वेश्चंस हैं वो कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो थोड़ा सा हमारा क्या हो जाएगा, कॉन्सेप्ट और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> तो एक्सरसाइज 5.2 में 5.1 आपका हो जाएगा कंप्लीट, क्योंकि इसमें जो मैंने आपको करवा दिया है द फर्स्ट बेसिक क्वेश्चन जो आपको करवाया था मैंने, सेकंड था जो पावर वाले क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, और, और लास्ट क्वेश्चन जो था उसका वो था इक्वालिटी से रिलेटेड कि दो कॉम्प्लेक्स नंबर अगर इक्वल हों तो जो हमने एक्स और वाई की वैल्यू निकालना सीखा था, दो कॉम्प्लेक्स नंबर जब इक्वल होते हैं तो क्या करते हैं, ठीक है। अब हम करते हैं नेक्स्ट जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन वो पूछा जाता है कि अब वो आपको कोई भी एक क्वेश्चन देगा, जैसे हम इसमें से एक ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 दिया बना है 3 प्लस क्वेश्चन नंबर 4 का सेकंड पार्ट है ये, root of minus one whole divide by two minus root of minus one मुझे गिवन है, और इसने बोला है कि express the following complex number in the form of a plus iota b. मुझे क्या करना है, इन कॉम्प्लेक्स नंबर को ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में चेंज करना है। ये कभी-कभी a plus iota b small में भी लिख देगा, कैपिटल में लिख देगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अल्टीमेटली मुझे वही करना है, ठीक है। इसी क्वेश्चन को वो बोल सकता है कि सिंप्लीफाई करो, वो क्या बोल देता है सिंप्लीफाई करो, या फिर बोल देगा इवोल्यूट करो, तो सारी चीजें एक ही है, फाइनली मुझे वही प्रोसेस करना है, ठीक है। जो हमने सीखा है, हमने चार चीजें सीखी है ना, चार ऑपरेशन होते हैं मेरे पास, addition, subtraction, multiplication and division, उन्हीं का मुझे यूज करना है और मुझे इसको इस फॉर्म में लेके आना है, ठीक है। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि नीचे मुझे आइटा वाली टर्म नहीं छोड़नी होती, तो पहले तो इसको हम आइटा की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो ये 3 तो एज इट इज रहेगा, प्लस मुझे पता है रूट ऑफ माइनस वन क्या होता है, वो हमने सीखा है, वो होता है मेरा आयोटा, ठीक है, whole divide by 2 as it is, minus sign as it is, और ये फिर से मेरा क्या आ गया आयोटा, ठीक है। अब मुझे नीचे आयोटा नहीं चाहिए, मुझे स्टैंडर्ड फॉर्म में चाहिए, नीचे आयोटा नहीं चाहिए तो क्या करेंगे, रेशनलाइज कर दो इसको, क्या करेंगे रेशनलाइज कर दो भाई। रेशनलाइज में क्या करते हैं, बीच का साइन चेंज कर दो और उसी से मल्टीप्लाई कर दो और उसी नंबर से डिवाइड कर दो। <clears throat> तो अब देखो ऊपर तो दो कॉम्प्लेक्स नंबर, उनकी मुझे मल्टीप्लीकेशन करनी है, और नीचे मेरे पास आइडेंटिटी हमेशा जो रेशनलाइजेशन में बनती है a minus b into a plus b a square minus b square. तो ऊपर वाला सॉल्व करते हैं, 3 की मल्टीप्लाई 2 से करो क्या आएगा 6, 3 की मल्टीप्लाई आयोटा से करोगे तो प्लस का 3 आयोटा, अब आयोटा के मल्टीप्लाई 2 से करोगे तो प्लस का 2 आयोटा, और आयोटा के मल्टीप्लाई जब आयोटा से करोगे तो क्या हो जाएगा plus iota square whole divide by.
नीचे देखो भाई, a minus b a plus b क्या बनेगा, a square minus b square, ठीक है। ये मेरा है ए माइनस बी इंटू ये मेरा है a plus b equal to हो जाएगा a square minus b square. A क्या है यहाँ पे टू, तो टू का स्क्वायर क्या होता है फोर, माइनस का sign as it is. B क्या है यहाँ पे आयोटा, तो आयोटा का square iota square. I think यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, सिंपल सा है, ठीक है। जो चीज़ें हमने की है वही है, बस ऊपर क्या है स्टेटमेंट चेंज होगी कि इसको सिंप्लीफाई करो, इवोल्यूट करो, ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में कन्वर्ट करो, ठीक है। चीज़ें वही हैं जो हम करते आ रहे हैं। <clears throat> अब मुझे पता है आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस का वन, तो इसको मैं लिख देता हूँ माइनस वन। आयोटा स्क्वायर क्या होता है माइनस वन, माइनस पहले से माइनस वो आएगा तो क्या जाएगा प्लस का वन। अब ये और ये मेरा रियल पार्ट है, तो six minus one this become five, plus का थ्री प्लस का two this become five iota, whole divide by मेरे पास फोर प्लस वन इज फाइव। अब मुझे ए प्लस आयोटा बी की यानी रियल पार्ट अलग चाहिए, कॉम्प्लेक्स जो सॉरी इमेजिनरी पार्ट है वो अलग चाहिए, ठीक है। तो अलग अलग कर दो भाई, तो मैं इसको फाइव डिवाइड बाय फाइव लिख देता हूँ plus five iota divide by five, five से फाइव कैंसिल आउट, फाइव से फाइव कैंसिल आउट, यहाँ बचा one plus iota, that's your answer, ठीक है, सिंपल है। तो नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चंस क्या है, आपसे पूछा जाएगा कि ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में मुझे इसको करना है, ठीक है। तो हम कैसे करेंगे, जस्ट सिंपल से ऑपरेशंस होते हैं हमारे पास, कुछ अलग अलग भी दिए जा सकते हैं, जरूरी नहीं कि हर बार रैशनलाइज का दिया हो, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन और उठाते हैं हम लोग <clears throat> इसी से रिलेटेड, आपको गिवन है one plus iota whole raise to power four divided by one minus iota whole raise to power four, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को आप दो मेथड से कर सकते हो, ठीक है। <clears throat> कैसे कर सकते हैं मैं दोनों तरीके आपको बता देता हूँ, ठीक है। अब देखो एक तो तरीका ये है कि मैं इसको one plus iota whole square का होल स्क्वायर लिख देता हूँ। क्या मैं लिख सकता हूँ? पावर मेरी फोर है, मैंने इसको two raise to power two करके लिख दिया। मुझे पता है पावर के ऊपर पावर क्या होती है, मल्टीप्लाई टू टू जा फोर, यानी मैं वहीं पहुंच जाऊंगा जहां था, ठीक है। एज इट इज मैं इसको चेंज कर लेता हूं और this become one minus iota raise to power two whole raise to power two. कर सकते हैं भाई, किसी को कोई प्रॉब्लम आई थिंक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब मेरे पास ऊपर है a plus b whole square, a plus b whole square का फॉर्मूला हम छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं, क्या होता है, this is a square plus b square plus two a b, ठीक है भाई, लगा दो। ए स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर मतलब आयोटा का स्क्वायर और plus two a b two into one into iota मतलब टू आयोटा, सिंपल है, whole divide by a minus b. अब ए प्लस बी की जगह ए माइनस बी, तो यहाँ माइनस आएगा तो यहाँ भी माइनस आ जाएगा। तो ए स्क्वायर वन का स्क्वायर, बी स्क्वायर आयोटा का स्क्वायर और प्लस टू ए बी, तो यहाँ पे होगा माइनस टू ए बी मतलब टू आयोटा, और इसका भी स्क्वायर है मेरे पास और इसका भी स्क्वायर है मेरे पास, ठीक है भाई। <clears throat> अब देखो मुझे पता है आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस का वन, क्या होता है भाई, माइनस का वन। आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस का वन, इससे ये कैंसिल आउट, इससे ये कैंसिल आउट, ऊपर बचा मेरे पास टू आयोटा होल स्क्वायर और नीचे बचा minus two iota whole square.
टू आइटा का स्क्वायर करोगे this is four iota square, as is minus का स्क्वायर करोगे तो प्लस, टू का स्क्वायर करोगे तो फोर और iota square iota square, same terms है, कैंसिल आउट, मेरा आंसर क्या आ गया वन, ठीक है, आंसर क्या आ गया वन, दैट्स इट, सिंपल है, ठीक है। इसी को अगर आप करना चाहो, ठीक है, तो मैं इसको क्या कर सकता हूं, इसी को मैं one plus iota divide by one minus iota क्या होल पावर फोर लिख सकता हूं इसको। किसी को कोई प्रॉब्लम आई थिंक नहीं होनी चाहिए। हमने ये चीज़ सीखी हुई है कि भाई अगर a raise to power m है divide by a raise to power, sorry b raise to power m है, तो मैं इसको a divide by b whole raise to power m भी कर सकता हूँ। इसको ऐसे कर सकते हैं तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं। तो सेम कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ लगा दिया, पावर अलग अलग थी मैंने इकट्ठी कर दी, ठीक है, पावर सेम है। <clears throat> अब यहाँ नीचे क्या करो, रेशनलाइज कर दो इसको, ठीक है, पावर टू खोलने के बजाय रेशनलाइज कर दो, तो one plus iota divide by one minus iota है। रेशनलाइज का मतलब इसका साइन चेंज करो, ये ऊपर जाएगा वन प्लस आयोटा से मल्टीप्लाई और वन प्लस आयोटा से डिवाइड, और होल रेज टू पावर फोर मेरा एज इट इज। ऊपर क्या बन गया भाई, ऊपर बन गया a plus b, a plus b, यानी ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी वन प्लस आयोटा का होल स्क्वायर। और नीचे क्या बनेगा, a minus b, a plus b is a square minus b square, one का स्क्वायर तो वन और iota square is minus iota square, ठीक है, और whole raise to power four मेरा एज इट इज रहेगा, ठीक है भाई। वन प्लस आयोटा का होल स्क्वायर, खोल दो आइडेंटिटी, तो one plus iota square plus two iota whole divide by iota square क्या होता है, minus, minus minus become plus, तो plus one, one plus one is two और whole raise to power four as it is, iota square is minus one, इससे ये कैंसिल आउट, नीचे क्या बचा मेरे पास, नीचे बचा मेरे पास two iota divide by two, two से ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा iota, iota raise to power four क्या होता है भाई, वन। आई थिंक आंसर सेम है, तो आप कैसे भी कर सकते हो, वो मैटर नहीं करता है, ठीक है। दो आसान से क्वेश्चन है। तो ये था हमारा टाइप थ्री जो मैंने बताया आपको कि मुझे ए प्लस आइटा की बी, बी की फॉर्म मिल जाए, वो बोल दे इवोल्यूट करना है, वो बोल दे सिंप्लीफाई करना है, ऐसे कोई भी क्वेश्चन मिलेगा उनको हम सेम मेथड से करेंगे। इट मीन्स जो हमें आता है, हमने तीन चार प्रोसेस सीखे हैं, उन्हीं चीज़ों को फॉलो करेंगे तो ये क्वेश्चन हमारे हो जाएंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। <coughs> देखो क्वेश्चन नंबर फाइव में एक गिवन है मुझे, आसान सा question, one plus iota whole divide by one minus iota. मुझे क्वेश्चन गिवन है one plus iota whole divide by one minus iota whole raise to power four n plus one. क्या गिवन है, फोर एन प्लस वन, ये मुझे गिवन है और मुझे बोला है इसको सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। सिंप्लीफाई बोल दो या फिर इवोल्यूट बोल दो, एक ही बात है, ठीक है। <clears throat> एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, सॉरी, यहाँ पे इस क्वेश्चन में अगर आपको बोला है कि मुझे ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, मेरा आंसर आया वन, तो क्या ये ए प्लस आइटा बी की फॉर्म है? इसको ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में कैसे लिखोगे, this is one plus zero iota, this is a plus iota b की फॉर्म। ये चीज़ ध्यान रखना, लास्ट में ये जरूर लिख के आना, अदरवाइज मार्क्स कटेंगे आपके, ठीक है। मुझे ए प्लस आइटा बी की फॉर्म चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे बी जीरो है, मुझे सिर्फ रियल पार्ट मिला, इसका मतलब मेरा बी क्या है, जीरो है यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> हो जाएगा आई थिंक।
तो अब मुझे ये वाला क्वेश्चन क्या करना है, सॉल्व करना है कि one plus iota whole divide by one minus iota whole is to power four n plus one. अभी तक हमारे पास एन नहीं होता था, यहाँ पे कोई नंबर्स होते थे, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, एक एन दिया हुआ है, मतलब एक वेरिएबल है, ठीक है, जिसकी वैल्यू हमें नहीं पता है, ठीक है। <clears throat> तो इसमें क्या करें, सेम प्रोसेस जो हमने सीखा है उसके अलावा मुझे कुछ नहीं करना, ठीक है। इसका कुछ नहीं कर सकते, यहाँ तो मैं रेशनलाइज कर सकता हूँ, ठीक है। वन प्लस आइटा वन माइनस आइटा, इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो मैं इसको करूंगा one plus iota divide by, अभी अभी किया हमने ऐसा ही क्वेश्चन, रेशनलाइज करोगे तो ये ऊपर जाएगा तो साइन चेंज कर दो, उसी से मल्टीप्लाई और उसी से divide, whole raise to power four n plus one as it is रहने दो। ऊपर क्या बनेगा, a plus b, a plus b, ठीक है, यहाँ भी ए प्लस बी है, यहाँ भी ए प्लस बी है। इट मीन्स मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बन जाएगा, वन प्लस आइटा का whole square divided by a minus b है और इंटू ए प्लस बी है, क्या बन जाएगा, a square minus b square, a square मतलब वन माइनस आइटा का स्क्वायर, ठीक है भाई। और होल रेज टू पावर मेरी क्या है, फोर एन प्लस वन। वहां पे क्या थी पावर, वहां पावर फोर थी, यहाँ फोर एन प्लस वन है, और कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोल दो भाई, वन आइटा का square is iota square plus two iota हो गया भाई, डिवाइड बाय ये करोगे तो one as it is minus iota square क्या होता है, minus one, minus minus become plus one, whole raise to power four n plus one. यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। आइटा स्क्वायर क्या होता है भाई, ये होता है मेरा माइनस का वन, तो इससे ये कैंसिल आउट और ऊपर क्या बचा, two iota divided by one plus one is two whole raise to power four n plus one. इस टू से टू कैंसिल आउट, मेरे पास बचा सिर्फ आयोटा, और आयोटा की पावर क्या है, फोर एन प्लस वन है। क्या मैं इसी को iota raise to power four n into iota raise to power one लिख सकता हूं? किसी को कोई प्रॉब्लम? ये भी मैंने आपको पहले बता चुका हूं कि ए रेज टू पावर अगर एम प्लस एन हो तो मैं उसको a raise to power m into a raise to power n भी लिख सकता हूं, ठीक है। पावर प्लस में हो तो पावर को अलग अलग कर दो, बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, वहीं पहुंच जाएंगे जहां थे, ठीक है। Iota raise to power four n को मैं क्या iota raise to power four whole raise to power n भी लिख सकता हूं। मुझे पता है पावर के ऊपर पावर मल्टीप्लाई हो जाती है, यानी four into n is four n, again मैं वहीं पहुंच जाऊंगा, ठीक है। तो iota raise to power four क्या होता है, मुझे पता है ये होता है भाई वन, और वन की पावर कुछ भी हो क्या हो जाता है वन। क्या बचा मेरे पास, iota raise to power one मतलब आयोटा, तो दैट्स योर आंसर, ठीक है। आई थिंक समझ में आ रहा होगा, ठीक है। बहुत आसान से क्वेश्चन है, ठीक है। <clears throat> तो ये था हमारा कॉन्सेप्ट क्या, कि अगर हमें बोला जाए सिंप्लीफाई करो, ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में कन्वर्ट करो या ए प्लस आइटा बी करो, ठीक है। एक क्वेश्चन और इसमें पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है कि शो दैट इज रेशनल और रियल नंबर। कई बार क्या बोल देगा आपको, ऐसे क्वेश्चन दे देगा कोई भी, ठीक है, जैसे यही वाला था मान लो, तो ये बोलेगा प्रूव करो कि ये रैशनल नंबर है, तो रैशनल कैसे प्रूव करोगे भाई?
रैशनल कैसे प्रूव करोगे? रैशनल नंबर कौन से होते हैं मुझे पता है, जिनको मैं पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकता हूं, जिनको मैं पी बाई क्यू की फॉर्म में, यानी मुझे क्या करना है, उसको सिंप्लीफाई कर देना है, ठीक है, उसको सिंप्लीफाई करना है और ट्राई करना है इस फॉर्म में लेके आने की, इस फॉर्म में लेके आने की। तो रैशनल नंबर कब होगा? अब यहां पे मेरा आंसर आया वन, इस क्वेश्चन में मेरा आंसर क्या आया वन। क्या वन एक रैशनल नंबर है? सबको पता है one is a rational number, तो इट मीन्स ये मेरा क्या है, रैशनल नंबर प्रूव हो गया। यानी मेरा इमेजिनरी पार्ट क्या होना चाहिए वहां पे, जीरो होना चाहिए। अगर इमेजिनरी पार्ट जीरो है तो वो रैशनल नंबर है। एज इट इज वो पूछ ले कि prove that this is a real number. Real number क्या होता है भाई? जितने नंबर हमने पढ़े टेंथ क्लास तक, यानी जहां आयोटा नहीं होता वो सारे रियल नंबर होते हैं। That mean this is also a real number, ठीक है। <clears throat> आ गया, आई थिंक समझ में है। कई बार बोल देता है कि show that this is purely real. Purely real मतलब सिर्फ रियल पार्ट होना चाहिए, यानी रियल नंबर होना चाहिए। प्योरली इमेजनरी मतलब जैसे इसका आंसर आया मेरा आयोटा, ठीक है, ये मेरा क्या है, प्योरली इमेजिनरी नंबर है। यहाँ पे मेरा जो रियल पार्ट है वो क्या है, जीरो है। यहाँ पे मेरा रियल पार्ट क्या है, अगर मैं इसको ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म लिखूं तो क्या देगा, जीरो प्लस आयोटा, यानी मेरा जो रियल पार्ट है वो जीरो है, इमेजिनरी पार्ट क्या है, वन है। आयोटा के साथ कुछ नहीं है मतलब वन है। तो इट मीन्स ये जो नंबर है ये प्योरली इमेजिनरी नंबर है, और ये जो नंबर था मेरा ये क्या है, प्योरली रियल नंबर है, ठीक है, हो जाएगा। तो 5.2 में आप क्वेश्चन नंबर 6 7 कर सकते हो, 8, आई थिंक आपको क्वेश्चन नंबर 9 तक कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। क्वेश्चन नंबर 9 तक आप इजीली कर सकते हो, ठीक है। 10 थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, मैंने आपको वैसे भी करवा दिया था, थोड़ा सा और बता देता हूं आपको। <coughs> 10 में पूछा इसने एडिटिव इनवर्स, मैंने आपको बताया था एडिटिव इनवर्स क्या होता है, ठीक है। जैसे इसने दिया है minus three plus four iota, तो इसका एडिटिव इनवर्स पूछा इसने। तो एडिटिव इनवर्स क्या होता है भाई? Negative of a number. Additive inverse हमने क्या सीखा था कि किसी भी नंबर का अगर मैं नेगेटिव ले लूँ तो वो क्या हो जाता है, उसका एडिटिव इनवर्स। इसका मतलब इसका नेगेटिव मतलब minus minus three plus four iota, minus अंदर जाएगा तो ये माइनस है तो हो जाएगा प्लस, ये प्लस है तो हो जाएगा minus four iota, that's your answer, ठीक है। It means negative of a number, ठीक है। एक और क्वेश्चन जैसे दिया हुआ है इसने कि कुछ अलग करके दे दिया, जैसे कि iota root minus nine plus five iota, इसका मुझे क्या करना है, एडिटिव इनवर्स निकालना है। क्या निकालना है भाई, एडिटिव इनवर्स। तो सिंपल है, मुझे कुछ नया नहीं करना है यहाँ पे, जस्ट अब देखो ये सीधा साधा नंबर मेरी सिंप्लीफाइड फॉर्म में था, यानी ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में था। अगर कोई number a plus iota b की फॉर्म में नहीं मिलता है तो हम उसको चेंज करेंगे, हम उसको क्या करेंगे, चेंज करेंगे, जैसे हमने पीछे किया है। यानी पहले उसको क्या करना पड़ेगा, सिंप्लीफाई करेंगे पहले हम उसको, जब सिंप्लीफाई हो जाएगा देन हम उसको चेंज कर देंगे। जैसे ये नंबर है सिंपल ऑपरेशन, <clears throat> आयोटा इसके साथ है, कोई दिक्कत नहीं। अब रूट ऑफ माइनस नाइन है तो नाइन का रूट तो होता है मुझे पता है थ्री, माइनस भी अंदर है मतलब इसके साथ लगेगा आयोटा, इसका मतलब दिस इज थ्री आयोटा। तो मैं इसको लिख सकता हूँ three iota plus five iota. अब iota into iota is iota square, तो three into iota square plus five iota. अब मुझे पता है आयोटा स्क्वायर क्या होता है भाई, माइनस वन, क्या होता है माइनस वन, तो इसके अलग आगे लग जाएगा माइनस, तो ये आपका नंबर बन गया minus three plus five iota. इसका मुझे एडिटिव इनवर्स निकालना है, मतलब नेगेटिव ऑफ दिस नंबर, तो आगे लगा दो सिर्फ माइनस का साइन, माइनस को अंदर जाओ ये प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का, दैट्स योर आंसर, सिंपल, ठीक है। एज इट इज आपको ऐसे भी दे सकता है कोई भी क्वेश्चन कि three plus four iota seven minus three iota, कुछ भी ऐसे दे देगा, बोलेगा भाई इसका एडिटिव इनवर्स निकालो। तो कैसे निकालते हैं एडिटिव इनवर्स? सिंपल है, पहले इसको सिंप्लीफाई कर दो। सिंप्लीफाई कैसे करते हैं ऐसे क्वेश्चंस को? रैशनलाइज करूंगा मैं, तो इसको पहले रैशनलाइज कर लो, और रैशनलाइज करने के बाद हम क्या करेंगे, जो आंसर मेरा आएगा ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में, ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में जो आंसर आएगा उसका हम एडिटिव इनवर्स यानी नेगेटिव ले लेंगे, तो वो मेरा बन जाएगा एडिटिव इनवर्स। मैंने आपको कल बताया था additive inverse is negative of a number, ठीक है। जो नंबर गिवन है उसको नेगेटिव कर दो तो वो क्या हो जाता है, एडिटिव इनवर्स हो जाता है, ठीक है। <clears throat> तो आई थिंक सिंपल सी चीज़ थी। एक चीज़ ध्यान रखो इस चैप्टर में कि कोई भी ऑपरेशन आपको करना हो तो ट्राई करो सबसे पहले कि मैं उस क्वेश्चन को ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में ले आऊँ। अगर मैं उसको इस फॉर्म में ले आता हूँ तो उसके बाद आप कुछ भी कर सकते हो आसानी से। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 11, find the multiplicative inverse. Multiplicative inverse और रेसिप्रोकल। हमने कल सीखा था कि कोई भी नंबर आपको गिवन है उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कैसे निकालते हैं। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है मैंने आपको बताया था, जैसे 5 है तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, वन बाई फाइव, तो इससे मल्टीप्लाई करोगे तो हमेशा मुझे क्या मिलेगा, 1 मिलेगा, ठीक है। तो ऐसा एक क्वेश्चन है, स्टार्ट करते हैं। <clears throat> जैसे मुझे गिवन है two minus three iota, two minus three iota है और मुझे इसका क्या करना है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है, ठीक है। फिर एक आसान सा क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर थोड़ा सा लेवल अप करके एक क्वेश्चन और करेंगे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का, फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो इसका मुझे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स मतलब चाहे उसका रेसिप्रोकल यानी उसका उल्टा, तो इसका उल्टा क्या होगा भाई, मैं लिखता हूँ one divide by two minus three iota, this is the multiplicative inverse of that number. But मुझे हर एक नंबर चाहिए ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में। किस फॉर्म में चाहिए भाई, ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में। तो मैंने आपको बता दिया ना, एक क्वेश्चन हमने कर लिया कि भाई <clears throat> सिंप्लीफाई करो, इवोल्यूट करो या फिर इस फॉर्म में कन्वर्ट करो, वो एक ही बात है। तो हर क्वेश्चन को ऐसे तो करना ही पड़ेगा। इसका मतलब इसको मुझे इस फॉर्म में लेके आना है, तो कैसे लेके आ सकते हैं? मुझे दिख रहा है नीचे आयोटा है, तो इसको हटाने का तरीका एक ही होता है कि मैं इसको क्या करूँ, रेशनलाइज करूँ। रेशनलाइज कैसे करते हैं भाई? टू माइनस थ्री आयोटा है, बीच का साइन चेंज करो तो ये हो जाएगा टू प्लस थ्री आयोटा से मल्टीप्लाई और टू प्लस थ्री आयोटा से ही डिवाइड। सब वन को आप किसी से मल्टीप्लाई करोगे तो मुझे नंबर मिलेगा two plus three iota whole divide by, नीचे हमेशा मेरी आइडेंटिटी बनेगी A minus B into A plus B. क्या होता है? A square minus B square. A मतलब फोर का स्क्वायर, सॉरी टू का स्क्वायर फोर, बी मतलब थ्री आयोटा का स्क्वायर, तो माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन और iota square is iota square. अब मुझे पता है आयोटा स्क्वायर होता है भाई माइनस का वन, तो ये हो जाएगा प्लस, तो nine plus four is thirteen, क्या हो गया थर्टीन। अलग अलग करते हैं तो this two by thirteen plus three iota by thirteen, that's your answer. I think simple सा था, ठीक है, हो जाएगा। तो हमने कल भी सीख लिया था, एक एग्जाम्पल हम आज ले लिया और एक थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन और कर लेते हैं इसी पे बेस्ड, ठीक है, फिर आगे बढ़ेंगे। तो नेक्स्ट मैं लास्ट पार्ट करवा रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर इलेवन का लास्ट पार्ट मेरा है iota into two plus three iota and three plus two iota whole divide by five plus iota. क्या है? फाइव प्लस आयोटा। तो मुझे क्या करना है भाई, <clears throat> इसको चेंज करना है, क्या करना है, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है, ठीक है। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स मतलब इसका उल्टा, ठीक है। तो एक तो तरीका ये है कि पहले मैं इसको ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में कन्वर्ट करूं, <clears throat> ठीक है, और फिर उसके बाद मैं इसका रेसिप्रोकल निकालूं। एक तरीका ये है कि मैं इसको डायरेक्टली कर लूं। मुझे पता है इस नंबर का उल्टा क्या होगा, इसको उल्टा कर दो, यानी अगर मैं इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालूं तो मैंने यहाँ पे क्या किया भाई, ये टू माइनस थ्री आयोटा था, डिवाइड बाय वन लिख सकता हूँ, तो मैंने क्या किया, इसको उल्टा कर दिया, यानी डिनोमिनेटर को ऊपर ले गया, न्यूमिनेटर को नीचे ले आया। तो सेम काम ये मैं यहाँ कर देता हूँ, तो this become five plus iota whole divide by iota as it is, this is two plus three iota into three plus two iota. I think यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, सिंपल सा है, <clears throat> ठीक है। मैंने जस्ट इसको उल्टा कर दिया, इसका रेसिप्रोकल निकालना है मतलब इसका उल्टा कर देना है। अब जो मेरा आंसर चाहिए वो मुझे स्टैंडर्ड फॉर्म में चाहिए, यानी मुझे ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में ही चाहिए, ठीक है। तो वो कैसे करें, ठीक है। देखो अगर मैं इसको पहले ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में करता तो मुझे रेशनलाइज करना पड़ता, फिर मैं इसको मल्टीप्लाई करके सॉल्व करता, फिर वापस से रेसिप्रोकल करता, फिर रेशनलाइज करता, ठीक है। तो उससे आसान है कि डायरेक्टली रेसिप्रोकल कर दो। अब इसको मैं सिंप्लीफाई कर लूंगा, ठीक है। ऊपर तो कुछ नहीं है तो ऊपर तो मैं एज इट इज रखता हूँ पहले, तो फाइव प्लस आयोटा तो मेरा रहेगा एज इट इज। अब नीचे देखते हैं भाई, ठीक है। <clears throat> नीचे एक तरीका तो है, इस आइटा को अंदर ले जाओ, यहाँ पे अंदर जब लेके जाओगे तो क्या आइटा की मल्टीप्लाई टू से करोगे तो ये हो जाएगा टू आयोटा। इस आइटा की मल्टीप्लाई इससे करोगे तो क्या हो जाएगा थ्री आयोटा स्क्वायर, क्या हो जाएगा भाई three iota square, bracket close. मैंने इस आइटा के मल्टीप्लाई इसके साथ तीनों मल्टीप्लाई में है, तो किन्हीं दो की मैंने पहले कर दी, तीसरा मैं एज इट इज रखता हूँ, this is three plus two iota. I think यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है भाई। <clears throat> अब मुझे पता है आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस का वन, क्या होता है भाई माइनस का वन, तो इसको मैं डायरेक्टली लिख दूँ माइनस थ्री, ठीक है। अब इन दोनों की मुझे मल्टीप्लाई करनी है, कैसे करें भाई, टू आयोटा माइनस थ्री है, थ्री प्लस टू आयोटा है, तो क्या मैं इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर लिखना चाहूँ तो ऊपर तो मेरा five plus iota as it is रहेगा, होल डिवाइड बाय, क्या मैं इसको minus three plus two iota लिख सकता हूँ, यस और नो, किसी को कोई प्रॉब्लम भाई? मैंने जैसे इसको आगे लिख दिया, इसको पीछे लिख दिया, ये प्लस का टू आयोटा आगे आ, पीछे आ गया और ये आगे लिख दिया, स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख दिया, एज इट इज यहाँ पे है तो थ्री प्लस टू आयोटा। क्या ये मेरी कोई आइडेंटिटी बन रही है? क्या ये मेरी A plus B A minus B की आइडेंटिटी बन रही है? आई थिंक बन रही है, <clears throat> ठीक है। तो बन कैसे रही है? अब बच्चे ये बोलेंगे हमारी आइडेंटिटी होती है A minus B into A plus B और ये होता है A square minus B square. <coughs> But यहाँ पे क्या दिक्कत आ गई, यहाँ पे दिक्कत ये आ गई माइनस ए प्लस बी और ए प्लस बी, मेरा कुछ ऐसे बन रहा है भाई, मेरा कुछ ऐसे बन रहा है, ठीक है। तो क्या मैं इसी को b minus A into B plus A लिख सकता हूं? इसमें तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अभी फिर से आइडेंटिटी सेम बन गई ना, ए आगे वो पीछे कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी पहले वाले टर्म का स्क्वायर माइनस बाद वाले टर्म का स्क्वायर, यानी जिसके साथ नेगेटिव है वो बाद में आ जाएगी और जिसके साथ पॉजिटिव है वो पहले आ जाएगी, बस इतने फर्क आएगा ना। तो सेम कॉन्सेप्ट हम यहाँ लगाते हैं, प्लस का टू आइटा प्लस का टू आइटा, इसके साथ आएगा प्लस, तो टू आइटा का स्क्वायर क्या होगा भाई, फोर आइटा स्क्वायर, और माइनस में माइनस थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा नाइन, थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा नाइन, बस ये डिफरेंस आया यहाँ पे। अब आइटा स्क्वायर क्या होता है भाई माइनस वन, तो ये भी हो जाएगा माइनस, तो ये हो जाएगा माइनस का थर्टीन, क्या आएगा माइनस का थर्टीन, ठीक है। तो ऊपर मेरे पास है फाइव प्लस आयोटा और नीचे मेरा सॉल्यूशन जो आया माइनस का थर्टीन, ठीक है। बस इसको अलग अलग कर दो, तो five divide by thirteen minus को लिख देता हूँ ऊपर, और ये minus iota divide by thirteen, that's your answer. I think किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, आसान है, ठीक है। सिर्फ ये चीज़ें आप हो गए तो आपको ये कॉन्सेप्ट आने चाहिए, ऐसा नहीं है कि हम बार बच्चों की तरह बार बार ये इसको ऐसे लिखें। मैंने आपको बता दिया, लेकिन अंडरस्टूड होनी चाहिए चीज़ें, ठीक है ना। ये अंडरस्टूड हो जानी चाहिए चीज़ें कि ठीक है ये फॉर्मूला कैसे भी लग सकता है, इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, इसको और इसमें क्या फ़र्क है, कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। <clears throat> तो आई थिंक आपको मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स समझ में आ गया होगा अच्छे से, ठीक है। तो कल हमने जो जो टॉपिक पढ़े थे, जो जो कॉन्सेप्ट सीखे थे, वो उस, उस टाइप के सारे क्वेश्चंस हम लगभग कर चुके हैं, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14 और 15 मैं आपको जब कॉन्जुगेट हम कर लेंगे उसके बाद करवाऊंगा, क्योंकि इसको करने के दो तरीके हैं, एक तो हम डायरेक्टली ऐसे ही करेंगे और दूसरा है कॉन्जुगेट से करने का तरीका, ठीक है। तो पहले हम कॉन्जुगेट करेंगे उसके बाद ये करेंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 17 पे और हम सीखते हैं स्क्वायर रूट निकालना। किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का स्क्वायर रूट कैसे निकालते हैं वो हम सीखते हैं, ठीक है। हम सीखेंगे अब स्क्वायर रूट निकालना, ठीक है। कोई भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर होगा उसका स्क्वायर रूट कैसे निकालना है। स्क्वायर रूट निकालने के लिए भी आपके पास दो मेथड होंगे। क्या होंगे? दो मेथड होंगे, ठीक है। हम दोनों सीखेंगे, हमें दोनों आने चाहिए, ठीक है। तो कोई एक क्वेश्चन मैं ले लेता हूं, तो फर्स्ट क्वेश्चन मैं उठा लेता हूं, seven plus twenty four iota. Seventeen का फर्स्ट पार्ट है मेरे पास, seven plus twenty four iota. पहले मैं आपको लॉन्ग मेथड करवाता हूं, फिर हम शॉर्ट मेथड करेंगे, क्योंकि शॉर्ट हो गया तो फिर लॉन्ग कोई नहीं करेगा, ठीक है। <clears throat> तो मेरे पास है seven plus twenty four iota, ठीक है। ये मेरे पास क्वेश्चन है और मुझे क्या करना है, इसका स्क्वायर रूट निकालना है। स्क्वायर रूट का मतलब क्या है भाई? इसका मतलब ये है भाई, स्क्वायर रूट ऐसे निकालते हैं, फाइव का स्क्वायर रूट निकालोगे तो रूट ऑफ फाइव इज यही तो होता है। तो सेम एज इट इज मेरे पास seven plus twenty four iota है, मैंने उसका क्या कर दिया, स्क्वायर रूट निकाल लिया, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप मेरा रहेगा कि मैं इसको मान लेता हूँ let this is equal to x plus iota b या एक्स प्लस वाई आयोटा मान लेता हूँ, ठीक है। मैंने इसको किसके इक्वल मान लिया कि इसका जो स्क्वायर रूट होगा वो एक्स प्लस फोर आयोटा के इक्वल होगा। यानी अगर मुझे एक्स और वाई की वैल्यू मिल जाए, अगर मुझे एक्स और वाई की वैल्यू मिल जाए तो मैं इसका आंसर निकाल सकता हूं, क्योंकि एक्स और वाई की जस्ट वैल्यू पुट करूंगा तो इसका स्क्वायर रूट आ जाएगा। तो अब निकालने के लिए तरीके क्या हैं वो देखते हैं, ठीक है। फर्स्ट स्टेप, तो इसको रूट को अगर मैं उधर लेके जाऊंगा तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, यानी बोल सकता हूँ स्क्वायरिंग बोथ साइड। तो स्क्वायर करोगे तो ये क्या हो जाएगा, this is seven plus twenty four iota is equal to this is x plus four iota का होल स्क्वायर। सिंप्लीफाई करते हैं, seven plus twenty four iota as it is मेरा is equal to a plus b whole square क्या होता है, ए स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर प्लस वाई है मेरे पास, तो दिस इज वाई स्क्वायर और साथ में आइटा तो iota square, a square plus b square plus two a b, two a b मतलब two x y iota. I think यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब मुझे पता है आइटा स्क्वायर होता है माइनस का वन, तो मैं इसको डायरेक्टली माइनस लिख देता हूं, यानी यहां पे मुझे मिल गया x square minus y square plus two x y is equal to, oh sorry, two x y iota, ठीक है, किसके इक्वल है, seven plus twenty four iota के। अब देखो मेरे पास एक कॉम्प्लेक्स नंबर ये है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर ये है और दोनों क्या है, इक्वल है। दोनों इक्वल है, इसका मतलब इसका जो रियल पार्ट है इसके रियल पार्ट के इक्वल होगा और इसका इमेजिनरी पार्ट इसके इमेजिनरी पार्ट के इक्वल होगा। यानी देयरफॉर मैं बोल सकता हूं कि x square minus y square, iota नहीं है इन दोनों के साथ, मतलब ये रियल पार्ट है। इस साइड आइटा किसके साथ नहीं है, सेवन के साथ, तो ये किसके इक्वल होगा, सेवन के इक्वल होगा। This is your equation number first.
ठीक है। <clears throat> अब इसका इमेजिनरी पार्ट है मेरे पास टू एक्स वाई, ये किसके इक्वल होगा, इसका इमेजिनरी पार्ट मतलब this is twenty four, this is your equation number 2। क्या बन गई इक्वेशन नंबर 2 बन गई, ठीक है। इतना हो गया। इतना होने के बाद अब करते हैं नेक्स्ट स्टेप। अब आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ, ठीक है, <clears throat> पहले उस पर डिस्कस करते हैं कि मेरे पास एक्स स्क्वायर है प्लस वाई स्क्वायर है और उसका होल स्क्वायर अगर मुझे गिवन है, ठीक है, तो उसके इक्वल टू क्या होगा, मुझे पता है A square plus B square, ये आइडेंटिटी लगेगी। तो ए स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर का square is x raise to power 4, B square मतलब y raise to power 4 plus two A B मतलब two x square Y square, x square Y square. अगर मुझे यहां पे x square minus Y square लेके आना हो तो क्या करूं मैं, अगर मैं इसी में क्या कर दूं, minus two x square Y square subtract कर देता हूं, two x square Y square add कर देता हूं, तो आई थिंक कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। मैंने जो चीज ऐड की वही सब्ट्रैक्ट कर दी, तो फाइनली कुछ वही आ। मैंने क्या किया, 5 में प्लस वन कर दिया और माइनस वन कर दिया, तो आंसर मेरा 5 ही रहेगा ना। तो सेम कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ लगा दिया। अब यहाँ से ये मैं क्यों बता रहा हूँ आपको अभी बताऊंगा, ठीक है, इसमें ऐड होगा ये। <clears throat> अब देखो इसको और इसको क्या मैं लिख सकता हूं, this is equal to x my x sorry x square minus Y square का होल स्क्वायर, यस और no, A square plus B square minus two A B is there, ठीक है। बाकी क्या बचा मेरे पास, बाकी बचा two plus two is four x square Y square, same terms है तो मैं इन दोनों को कर सकता हूं ऐड, ठीक है। यानी यहां से मेरे पास एक फॉर्मूला निकल के आया कि x square plus Y square का होल स्क्वायर जो है वो किसके इक्वल होगा, x square minus Y square का whole square plus four x square Y square के इक्वल होगा, <clears throat> ठीक है। तो अब मेरे पास क्या है, मेरे पास दो वेरिएबल है तो मुझे उनके लिए दो इक्वेशन चाहिए, ठीक है। <clears throat> तो यानी दो इक्वेशन तो है मेरे पास, ठीक है। तो अब एक तरीका तो ये है कि मैं यहाँ से x या y की वैल्यू निकालूं, यहाँ पुट करूँ, ठीक है, और वहाँ से मैं x और y की वैल्यू निकालूं और उसको सॉल्व कर दूं, ठीक है। और दूसरा तरीका है मेरा ये वाला कि मैं यहाँ x square plus Y square की इक्वेशन निकालूं। कैसे निकालूंगा भाई, जो जो वैल्यू से पुट करता हूँ, मुझे चाहिए x square plus Y square का whole square is equal to क्या होगा, x square minus Y square, x square minus Y square हमने निकाला है, दिस इज 7, और ये 7 का हो जाएगा square plus four x square Y square. क्या मैं four x square Y square को लिख सकता हूँ टू एक्स वाई का होल स्क्वायर, ये सुनो, टू का square four x square and Y square, ठीक है। तो टू एक्स वाई हमने निकाला हुआ है twenty four, this is twenty four whole square. आगे सिंप्लीफाई करते हैं, this is x square plus Y square का whole square is equal to seven square is forty nine, twenty four square is five seventy six, add करोगे तो सिक्स ट्वेंटी फाइव। अब स्क्वायर जब उधर जाएगा तो रूट, तो यानी x square plus Y square is equal to क्या हो जाएगा भाई, रूट ऑफ सिक्स ट्वेंटी फाइव, और सिक्स ट्वेंटी फाइव का रूट होता है ट्वेंटी फाइव, और साथ में क्या आएगा प्लस माइनस, क्योंकि रूट करते हैं तो क्या आता है प्लस माइनस। लेकिन <coughs> ये स्क्वायर है तो क्या ये नेगेटिव टर्म हो सकती है कभी? नहीं हो सकती। ये स्क्वायर है, क्या ये नेगेटिव टर्म हो सकती है कभी? नहीं हो सकती। बीच में साइन किसका है? प्लस का। तो क्या ये पूरी टर्म कभी भी नेगेटिव हो सकती है? नहीं। तो इसका मतलब मैं इस नेगेटिव को कंसीडर नहीं कर सकता, ये कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती। तो इसका मतलब मेरा जो x square plus y square equal to क्या आएगा? 25। यहाँ पे लिख देंगे हम x square plus y square can never be negative, ये कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती। आई बात समझ में? आई थिंक इजी है, ठीक है। तो इसका मतलब x square plus y square is equal to square, this is your equation number 3। अब 1 और 3 को सॉल्व करके मैं एक्स और वाई निकाल सकता हूँ, बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो 1 है मेरे पास x square minus y square is equal to 7 और जो मेरी 3 है वो x square plus y square is equal to 25। Add कर दो, ऐड करोगे तो ये एरिया कैंसिल आउट, क्या बचा? This is two x square is equal to seven plus twenty five, this become thirty two, यही बनेगा। <clears throat> एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा भाई? This is thirty two whole divide by two means this is equal to sixteen. तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी? रूट ऑफ 16 मतलब प्लस माइनस फोर। क्या एक्स प्लस माइनस फोर हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, एक्स हो सकता है प्लस माइनस फोर, ठीक है। <coughs> तो x की वैल्यू क्या आ गई? प्लस माइनस फोर। अब मुझे किसकी वैल्यू चाहिए? मुझे चाहिए y की वैल्यू भी, ठीक है। तो किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दो, मुझे पता है एक्स स्क्वायर क्या है 16, तो किसी एक में पुट कर दो। लेट मैं सेकंड में थर्ड में कर देता हूँ। तो दिस इज एक्स स्क्वायर है मेरे पास 16 plus y square is equal to 25। तो वाई स्क्वायर की वैल्यू जो आएगी मेरे पास वो आएगी 25 और माइनस का 16 मतलब 9। तो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी? This is plus minus three. क्या हो जाएगी? प्लस माइनस थ्री। ये वाई की वैल्यू क्या आ गई? प्लस माइनस थ्री। अब एक चीज़ ध्यान रखना, ठीक है, क्या <clears throat> मेरा जो कॉम्प्लेक्स नंबर है यहाँ पे मैंने देखा कि two x y is equal to twenty four, यानी टू एक्स वाई क्या आ रहा है? पॉजिटिव टर्म आ रही है। 24 नहीं देखना, 24 के आगे साइन देखो क्या आ रहा है, पॉजिटिव। क्या है मेरा? पॉजिटिव साइन है। तो ये चीज़ और ध्यान रखना है यहाँ पे, ये मेरी जो आ रही है वो टर्म आ रही है पॉजिटिव। क्या आ रही है भाई? पॉजिटिव टर्म आ रही है। तो जब आपकी ये पॉजिटिव टर्म आ रही है इसका मतलब एक्स और वाई क्या होंगे, या तो दोनों पॉजिटिव कब आ सकते हैं, दो के प्रोडक्ट एक्स इंटू वाई का प्रोडक्ट जो है पॉजिटिव कब आ सकता है, या तो दोनों पॉजिटिव हो या फिर दोनों क्या हो, नेगेटिव हो, दोनों क्या हो, नेगेटिव हो, ठीक है। तो यहां से देखो प्लस माइनस फोर एक्स की वैल्यू आई है, यहाँ वाई की वैल्यू प्लस माइनस थ्री आई है, यानी इसका स्क्वायर रूट क्या हो सकता है, वो हो सकता है या तो पॉजिटिव यानी four x plus three iota, एक आंसर तो ये हो सकता है, या फिर माइनस का फोर एक्स और माइनस का थ्री आयोटा, ठीक है। यानी या तो मैं एक्स और वाई दोनों को एक साथ पॉजिटिव लूंगा या दोनों को मैं एक साथ क्या लूंगा, नेगेटिव। बाई चांस यहां पे नेगेटिव होता मेरा, यहां पे क्या होता, नेगेटिव। तो नेगेटिव के केस में मुझे पता है कि नेगेटिव प्रोडक्ट कब आता है, जब दोनों में से कोई एक नेगेटिव हो, दोनों में से कोई एक नेगेटिव हो, तो उस कंडीशन में मैं क्या लेता, एक को प्लस, यानी मैं जैसे x की वैल्यू प्लस माइनस फोर है तो मैं इसको फोर एक्स लेता और इसको माइनस लेता, ठीक है, या फिर अगर इसको मैं माइनस लेता तो फिर मैं इसको प्लस लेता, ये चीज ध्यान रख लेना भाई, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान रखना है यहाँ पे इस प्रोडक्ट पे मुझे स्पेशली, ठीक है। <clears throat> आई थिंक हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आपको, ठीक है। <clears throat> और कुछ बच्चे ऐसे करना चाहेंगे इसको कि यहाँ से मैं x की वैल्यू निकाल लूँ तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे, this is twelve by y आ जाएगी, ठीक है। ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर दूँ और फिर से मैं निकालूँ, आप निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे y raise to power four बन जाएगी, ठीक है। तो जैसे x की वैल्यू पुट करोगे this become one forty four divide by y square minus y square is equal to seven, ठीक है। तो ये मेरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी यहाँ से, ठीक है, इन वाई स्क्वायर, ठीक है। तो उसको आप सॉल्व कर सकते हो, उससे भी आप आंसर निकाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। वैसे भी कर सकते हो, ये मेथड्स हमने पहले भी किए हुए हैं तो आप आसानी से कर सकते हो। किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके बताएँ, आपको करवाया जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो ज़्यादा मुश्किल नहीं था, ठीक है। इसी कॉन्सेप्ट को लेके हम एक और क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। और पहले मैं इसका शॉर्टकट भी बता देता हूँ आपको, शॉर्ट ट्रिक जो शॉर्टर मेथड है वो कैसे करते हैं। <coughs> इसी क्वेश्चन को लेते हैं, चेक भी हो जाएगा कि सही कर रहे हैं कि नहीं। मेरे पास है सेवन प्लस ट्वेंटी फोर आयोटा और मुझे उसका निकालना है स्क्वायर रूट, ठीक है। लॉगर मेथड आई थिंक समझ में आ गया होगा आप लोगों को, ठीक है। पहले x प्लस आयोटा वाई के इक्वल ले लो, ठीक है। रूट को उधर लेके आओगे स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। वहां से मुझे रियल पार्ट को रियल के इक्वल करना है, इमेजनरी को इमेजनरी करना है। फिर उसके बाद मुझे फॉर्मूला लगाना है x square plus y square का होल स्क्वायर किसके इक्वल होगा, x minus y whole square plus two x y square के इक्वल होगा, ठीक है। वहां से एक और इक्वेशन बनेगी x square plus y square में, ठीक है। इन दोनों इक्वेशंस को जब मैं सॉल्व करूंगा तो मुझे मिल जाएगी एक्स और वाई की वैल्यू, ठीक है। वो एक्स वाई की वैल्यू यहाँ पुट कर दो, उसको पुट करने में जो ध्यान रखना है वो ये प्रोडक्ट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। <clears throat> ठीक है, अब दूसरा मेथड करते हैं करने का। इसमें क्या करोगे आप, ये तो 24 आइटा है, ठीक है। देखो मुझे कंप्लीट स्क्वायर बनाना है तो a plus b whole square का फॉर्मूला मेरे पास होता है a square plus b square plus का टू ए बी, ये मेरा फॉर्मूला होता है a square plus b square का, ठीक है। तो यानी दो टर्म्स में स्क्वायर आएगा और एक में मेरे पास सिंगल सिंगल टर्म्स आएगा और साथ में क्या रहेगा टू। तो जिस टर्म के साथ आइटा आपको दिखे, जिस टर्म के साथ आपको आइटा दिखे उस टर्म को कैसे ब्रेक करना है, टू इंटू ए बी की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है। यानी देखो आइटा तो रहेगा, ठीक है, ट्वेंटी फोर के लिए टू से डिवाइड करोगे तो क्या बचेगा मेरे पास, टू इंटू ट्वेल्व बचेगा, टू इंटू ट्वेल्व आइटा। अब इस ट्वेल्व को ब्रेक कर लो दो ऐसे नंबर्स में जिनको अगर मैं स्क्वायर करूं तो ऐड या सब्ट्रैक्ट करूं तो मुझे सेवन मिलना चाहिए। क्या मिलना चाहिए, सेवन मिलना चाहिए, ठीक है। <clears throat> ठीक है, तो देखते हैं हम, तो इस ट्वेल्व को मैं लिख सकता हूं क्या फोर इंटू थ्री आइटा की फॉर्म में लिख सकता हूं, यस और नो, किसी को कोई प्रॉब्लम?
क्या मैं इसको two into four into three iota लिख सकता हूँ? देखो टू फोर ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर आइटा, ठीक है, हो गया। तो अब मेरे पास नंबर जो बना फोर और थ्री आइटा बना, क्या बना भाई? फोर और थ्री आइटा बना। अब इन दोनों का स्क्वायर करो और उनको ऐड करके देखो क्या सेवन बन रहा है। अब मैंने फोर का स्क्वायर किया, मुझे मिलेगा सिक्सटीन, थ्री आइटा का स्क्वायर किया तो मुझे मिलेगा नाइन आइटा स्क्वायर, और मुझे पता है आइटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन। तो अगर मैं सिक्सटीन माइनस नाइन करता हूं तो मुझे क्या मिल जाता है, मुझे मिल जाता है सेवन। यानी जो मैंने यहाँ पे फैक्टर्स बनाए हैं वो बिल्कुल सही हो रहा है मेरा, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं बताता हूँ। तो फर्स्ट स्टेप क्या करना है, जिस टर्म के साथ आइटा हो उसको टू से डिवाइड करोगे तो क्या बनेगा, टू इंटू ट्वेल्व आइटा यहाँ से। अब इस ट्वेल्व के कोई दो ऐसे फैक्टर बनाने हैं जिनको जब मैं ऐड करूं तो मुझे सेवन मिलना चाहिए। क्या मिलना चाहिए? सेवन मिलना चाहिए, ठीक है। मैंने जनरली क्या, मुझे पता है फोर थ्री से ट्वेल्व होता है, देखो सिक्स टू जा भी हो सकता है, ट्वेल्व तो सिक्स टू जा भी होता है, ट्वेल्व इंटू वन भी होता है, ठीक है। <clears throat> तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर बन सकते हैं, लेकिन मुझे वही चूज करना है इस क्वेश्चन में, सिर्फ यहीं पे दिमाग लगाना है बस, बाकी आपका काम बहुत आसान है, ठीक है। तो मुझे दो ऐसे फैक्टर्स लेने हैं जिनका सम जो हो वो आगे वाले टर्म के इक्वल हो, ठीक है, ऐसा भी मुझे सोचना है, ठीक है। तो अब मुझे मिल गया फोर और थ्री आइटा यहाँ से, तो क्या मैं इसको लिख सकता हूँ रूट ऑफ सेवन को मैं लिख रहा हूँ सिक्सटीन माइनस नाइन, सेवन होता है, और plus two into four into three iota. यहाँ तक किसी को प्रॉब्लम आई थिंक नहीं होनी चाहिए। अब सिक्सटीन को मैं लिख देता हूँ फोर का स्क्वायर, क्या लिख देता हूँ फोर का स्क्वायर, और नाइन क्या होता है भाई, प्लस मैं इसको लिख सकता हूँ minus, sorry this is three iota square, yes और नो। हमने सीखा कि थ्री आइटा का स्क्वायर क्या होता है, माइनस नाइन, थ्री आइटा का स्क्वायर क्या आएगा माइनस नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ठीक है। तो अब मुझे पता है A square plus B square, यहां पे कभी यहां नेगेटिव होगा तो यहां नेगेटिव होगा, यहां नेगेटिव कभी नहीं आता, तो ये दोनों टर्म तो पॉजिटिव आनी चाहिए। तो इस नेगेटिव को पॉजिटिव करने का तरीका क्या है, मैं आइटा लेके चला जाऊं अंदर, ठीक है। बाकी मेरे पास बचा two into four into three iota, यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब देखो मेरा फॉर्मूला बन गया A square plus B square plus two A B, ठीक है, आसान है, ठीक है। तो अगर ये फॉर्मूला बन गया तो मैं लिख सकता हूँ ए प्लस बी यानी three plus sorry four plus three iota whole square, और होल का क्या हो जाएगा रूट, क्या हो जाएगा भाई रूट। अब इस स्क्वायर से मैं सॉरी स्क्वायर से रूट कैंसिल आउट कर सकता हूँ, बाकी क्या बचेगा फोर प्लस थ्री आइटा, लेकिन यहाँ पे लगेगा प्लस माइनस। क्यों लगेगा, क्यों लगेगा प्लस माइनस भाई? हम किसी टर्म का रूट कर रहे हैं, रूट करेंगे तो हमेशा मेरा क्या आता है प्लस माइनस आता है। हमने सीखा है कि root of twenty five is plus minus five, ठीक है, तो हमेशा ये प्लस माइनस साइन लगेगा। देखो यहाँ भी मेरे आंसर प्लस माइनस में ही आए थे, प्लस माइनस थ्री था, प्लस माइनस फोर था, ये प्लस माइनस अंदर जाएगा तो ये प्लस माइनस, ये भी प्लस माइनस हो जाएगा, तो दैट्स योर आंसर, ठीक है। तरीका छोटा सा है लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा हमें सोचना पड़ेगा, ठीक है। अगर ये आपका सही हो गया, ठीक है, वन और टू ट्रायल में हो जाता है, ठीक है, कोई लंबी चौड़ी कहानी नहीं है, जब आप प्रैक्टिस करोगे तो अपने आप आपको नंबर दिखने लग जाएंगे कौन कौन सा है, ठीक है, तो आपका ये कॉन्सेप्ट हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> तो आई थिंक स्क्वायर रूट निकालना आ गया होगा आसानी से, ठीक है। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं स्क्वायर रूट का, दोनों मेथड से करते हैं उसको, ठीक है, और फिर आगे बढ़ते हैं। चलो एक रूट वाली टर्म उठा लेते हैं, माइनस टू थोड़ा ज़्यादा and plus two root three iota, ठीक है। तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज से, फिर हम आगे बढ़ेंगे कॉन्जुगेट और मॉडुलस की तरफ, ठीक है। <clears throat> तो मुझे क्या करना है, इस टर्म का फिर से स्क्वायर रूट निकालना है। क्या निकालना है भाई, स्क्वायर रूट निकालना है, ठीक है। तो पहले लॉन्ग मेथड से करते हैं, फिर करते हैं इसको। तो लॉन्ग मेथड में क्या करते हैं, इसका रूट निकालना है, तो मैं कर लेता हूँ कि let this is equal to, इसका जो रूट होगा वो होगा एक्स प्लस वाई आयोटा या आयोटा वाई, ठीक है। रूट को जब उधर लेके आओगे जब क्या हो जाएगा स्क्वायर, तो माइनस का two plus two root three iota is equal to क्या हो जाएगा मेरा, इसका स्क्वायर करोगे तो ये उधर जाएगा, तो this is x plus y iota का होल स्क्वायर। खोल दो भाई इसको, तो minus two plus two root three iota is equal to x square plus y square, मतलब वाई स्क्वायर और आयोटा स्क्वायर भी यही है y iota plus two a b मतलब टू एक्स वाई आयोटा, ठीक है। यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम? <clears throat> अब आगे बढ़ते हैं, ये एज इट इज रहेगा माइनस का two plus two root three iota is equal to x square as it is. अब आयोटा स्क्वायर होता है माइनस वन, तो this become minus y square और plus two x y iota, ठीक है। अब रियल पार्ट को रियल के इक्वल करते हैं, इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी पार्ट के इक्वल, तो x square minus y square इसका रियल पार्ट है, किसके इक्वल होगा, is equal to minus two. As it is जो टू एक्स वाई है वो किसके इक्वल हो जाएगा, this is two root three के इक्वल हो जाएगा, ठीक है भाई। दोनों मिल गए। यहां से मिलने के बाद लेट मैं इसको बनाता हूँ इक्वेशन नंबर वन, इसको बनाता हूँ इक्वेशन नंबर टू। ये बनने के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या रहता है, मैं निकालता हूँ x square plus y square, मैं निकालता हूँ x square plus y square का होल स्क्वायर, ठीक है। <clears throat> तो x square plus y square whole square का फॉर्मूला हमने सीखा था, वो होता है x square minus y square का whole square plus two x y whole square लिख देता हूँ मैं इसको डायरेक्टली, ठीक है। हमने सीखा था ये हमारा था four x square y square आया था, तो मैं इसको डायरेक्टली लिख देता हूँ two x y whole square, क्योंकि मेरे पास टू एक्स वाई की वैल्यू है। अब वैल्यूज पुट कर दो भाई, x square plus y square मुझे निकालना है और इसका क्या है whole square is equal to x square minus y square हमने देखा कि माइनस टू है और उसकी स्क्वायर हो जाएगा, plus two x y it is two root three and whole square is there. Simplify करते हैं, माइनस का स्क्वायर करोगे प्लस टू का स्क्वायर करोगे फोर, प्लस टू का स्क्वायर करोगे फोर, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, फोर थ्री जा twelve, twelve plus four is sixteen. मुझे चाहिए x square plus y square, तो स्क्वायर जब उधर जाएगा तो रूट ऑफ सिक्सटीन मतलब फोर। हम नेगेटिव नहीं लेंगे, क्यों नहीं लेंगे भाई? क्योंकि हमें पता है कि x square plus y square negative नहीं हो सकता। ये बन गई मेरी इक्वेशन नंबर थ्री। क्या बन गई इक्वेशन नंबर थ्री। अब मुझे पता है वन और थ्री लेना है, उसको मुझे सिंप्लीफाई करना और एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। फर्स्ट मेरे पास आई थी x square minus y square is equal to minus two, और एक इक्वेशन बनी है x square plus y square is equal to four, ठीक है। <clears throat> ऐड करते हैं, दोनों ऐड होगी, मेरे पास बचा two x square is equal to two, यानी एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास two by two is one, यानी एक्स की वैल्यू क्या आ गई plus minus one. I think समझ में आ गया होगा, पूरी डिटेल में करने की जरूरत नहीं है ये चीज़ें, ठीक है। एक्स की वैल्यू प्लस माइनस वन है, एक्स स्क्वायर की वैल्यू वन है, किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दो आपको दूसरी वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ पुट कर देता हूँ, एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या है मेरे पास one plus y square is equal to four, यानी वाई स्क्वायर क्या आ जाएगा फोर और उधर जाएगा तो ये minus one, it mean this is y is equal to three आएगा और ये इधर जाएगा तो root three plus minus root of three, क्या आएगा plus minus root of three. तो मेरे पास एक्स की वैल्यू आ गई, वाई की वैल्यू, तो मेरा आंसर क्या होगा? मेरा आंसर है एक्स प्लस आइटा वाई, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू मुझे मिली है प्लस माइनस वन, क्या मिली है प्लस माइनस वन, ठीक है, और वाई की वैल्यू मिली है प्लस माइनस रूट थ्री और साथ में मैं लगा दूंगा आयोटा, क्या लगा दूंगा आयोटा, दैट्स योर आंसर, ठीक है। और देखो जब प्लस होगा तो यहां देखो मैंने आपको बताया two x y is positive, it means अगर दो नंबर बनेंगे तो ये या तो प्लस लूंगा मैं दोनों को या फिर दोनों को माइनस लूंगा, ये दोनों मेरे आंसर होंगे, ठीक है, हो जाएगा आई थिंक। <coughs> तो ये होने के बाद नेक्स्ट दूसरे मेथड से करते हैं इसी क्वेश्चन को। मेरे पास है माइनस का two plus two root three iota और मुझे इसको निकालना है स्क्वायर रूट, ठीक है। क्या निकालना है भाई? स्क्वायर रूट निकालना है, ठीक है। <coughs> तो वही क्या बोला था मैंने, मैंने बोला था भाई इसको ब्रेक कर लो किस फॉर्म में, टू एक्स वाई की फॉर्म में, तो ये तो टू हो जाएगा इन टू एक्स मेरे पास रूट थ्री है और कुछ नहीं है तो इन टू में आइटा यानी वन लगा देता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। यानी एक टर्म तो मेरी बन रही है रूट थ्री और दूसरी बन रही है वन, इन दोनों का स्क्वायर करते हैं, उनको ऐड करके देखते हैं, ठीक है। रूट थ्री का स्क्वायर करोगे तो ये आएगा थ्री, ठीक है भाई, और वन का स्क्वायर करोगे तो वन आइटा, वन आइटा लेंगे ना, वन आइटा का स्क्वायर करोगे तो ये आएगा माइनस वन, तो यहाँ से मुझे मिलेगा टू, बट मुझे तो चाहिए माइनस का टू, मुझे क्या चाहिए, मुझे माइनस टू चाहिए, प्लस टू नहीं चाहिए, ठीक है। तो इसका मतलब मुझे माइनस यहाँ चाहिए, तो क्या करता हूं मैं, क्या मैं इसको root three iota into one भी तो कर सकता हूं, फाइनल रिजल्ट मुझे यही मिलेगा, ठीक है। अब चेक करके देखते हैं, अब मुझे पता लगा रूट थ्री आइटा का स्क्वायर, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो जाएगा और आइटा स्क्वायर, आइटा स्क्वायर क्या होता है minus one, it mean this is minus three, और वन का स्क्वायर क्या होता है वन, तो plus one, this is equal to minus two, यानी ये वाला जो फैक्टर बना वो मेरा सही बना। यानी मैं इस माइनस टू को लिख सकता हूं माइनस का थ्री और प्लस का वन की फॉर्म में, ठीक है, और पूरे का क्या हो जाएगा रूट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, माइनस थ्री को मैं लिख सकता हूं रूट थ्री आयोटा का स्क्वायर, वन को मैं वन का स्क्वायर लिख सकता हूं और प्लस, सॉरी यहाँ प्लस था, plus two into root three iota into one, और पूरे का क्या है रूट। अब मेरी आइडेंटिटी बन गई A square plus B square plus two A B, तो बना दो root three iota plus one का होल स्क्वायर का होल रूट, इससे कैंसिल आउट तो क्या आएगा plus minus root three iota plus one, that's your answer, ठीक है। यहां से भी आप प्लस माइनस कॉमन लेके लिख सकते हो कि प्लस माइनस में कॉमन ले तो यहां से क्या बचेगा one plus root three iota, ठीक है। तो दोनों आंसर सेम है मेरे, इसमें बस इमेजिनरी पार्ट आगे है मेरा, तो जो स्टैंडर्ड फॉर्म होती है वो यही रहती है कि पहले रियल पार्ट फिर मेरा इमेजिनरी पार्ट होना चाहिए, ठीक है। तो that's your answer. I think simple है, ठीक है, हो जाएगा। तो हमने सीख लिया स्क्वायर रूट निकालना, ठीक है, हमने सीख लिया है, ठीक है, addition subtraction A plus iota B की फॉर्म क्या होती है, स्क्वायर रूट क्या होता है वो सीख लिया है। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हम करेंगे आगे, वो करेंगे कॉन्जुगेट एंड मॉडुलस, ठीक है, वो हम अगली क्लास में करेंगे, आज नहीं करेंगे, ठीक है। एक चीज़ और बता देता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, कि अगर कुछ बच्चे जैसे हम जो पहले मेथड करते आ रहे थे अगर उन्हीं से करना चाहें, ठीक है, यानी मुझे इसको सॉल्व करना है चाहे कैसे भी करूँ, ठीक है, वो सारी चीज़ें आप पढ़ चुके हो, ठीक है। इसी से मेरे पास दो इक्वेशंस हैं, मेरे पास दो वेरिएबल है, मैं दोनों निकाल सकता हूँ, यानी यहाँ से मैं किसी एक वेरिएबल की वैल्यू निकाल लूँ और वो यहाँ पुट कर दूँ, ठीक है, तो दूसरा वेरिएबल बन जाएगा, ठीक है। <clears throat> कैसे देखो, यहाँ से अगर मैं मान लो y निकालता हूँ, y निकाल लेता हूँ यहाँ से, y की वैल्यू क्या आएगी भाई, ये टू रूट थ्री है मेरे पास और ये उधर जाएगा तो ये जाएगा divide by two x, two से टू कैंसिल आउट, यानी इसकी वैल्यू आ गई root three divide by x. Y की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास root three divide by x. ये वैल्यू कहाँ पुट कर देता हूँ, वन में, वन में पुट कर दो, x square as it is minus y square मतलब root three divide by x का होल स्क्वायर और इज इक्वल टू है मेरे पास माइनस का टू, ठीक है। स्क्वायर खोल दो इसका, तो x square minus root three का स्क्वायर इज थ्री और एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर माइनस का, और sorry equal to minus two, ठीक है। यहाँ तक किसी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। एक्स स्क्वायर में एलसीएम लेता हूँ तो ये हो जाएगा x raise to power four minus three whole divide by x square whole is equal to minus two. जब एक्स स्क्वायर उधर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर। सबको इधर ले आओ तो मेरे पास है x raise to power four minus two x square इधर आएगा तो प्लस का टू एक्स स्क्वायर और मेरे पास माइनस थ्री पहले से है whole is equal to zero, ठीक है। <clears throat> अब मुझे क्या करना है, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, किसमें बनी है, एक्स स्क्वायर में बनी है। तो ये एक तरीका ये है कि मैं इसको क्या कर लूँ, let x square is equal to a मान लेता हूँ। एक्स स्क्वायर अगर ए है तो x raise to power four क्या हो जाएगा, and this is equal to a square. तो निकालो यहाँ पे, this become a square plus two a minus three whole is equal to zero. अब मेरे पास ये सिंपल सी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई जिसको हम फैक्टराइजेशन या किसी भी मेथड से सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने सीखा हुआ है, टेंथ क्लास में भी हमने सीखा, नाइन्थ में भी सीखा कि कैसे फैक्टराइज करते हैं। फैक्टराइज कर लो या क्वाड्रेटिक फॉर्मूला यूज कर लो, वो हम इलेवंथ में भी पढ़ेंगे वापस से, ठीक है। <clears throat> लेकिन अगर किसी को इस मेथड से सोल्व करना है तो उसके लिए मैं पहले से बता रहा हूँ, ठीक है। ये माइनस साइन क्या बोलता है कि दो मेरे फैक्टर ऐसे होंगे, ठीक है, दो मेरे ऐसे फैक्टर होंगे जिनका साइन क्या होगा, डिफरेंट होगा, क्योंकि ये प्रोडक्ट है मेरा। प्रोडक्ट क्या बोलता है कि एक मेरा प्लस का होगा, एक माइनस का। ये साइन बताता है कि बड़े वाला नंबर प्लस का होना चाहिए, ठीक है। तो मुझे दो ऐसे नंबर ढूँढने हैं जिनका प्रोडक्ट क्या हो, थ्री हो। अब थ्री मेरा एक प्राइम नंबर है तो थ्री वन जा थ्री, दो नंबर ऐसे हो सकते हैं थ्री और वन ही, ठीक है। तो बड़ा नंबर प्लस का होना चाहिए, छोटा नंबर माइनस का। तो प्लस का थ्री माइनस वन क्या बनेगा, प्लस का टू। क्या ये प्लस का टू सम मिल रहा है, ठीक है। ये मेरा क्या होता था, हमने सीखा था टेंथ क्लास में, ये मेरा होता था प्रोडक्ट, और ये जो है ये मेरा क्या होता था, ये होता था मेरा सम, ठीक है। <clears throat> तो अगर दो नंबर मुझे ऐसे चूज करने हैं जिनको मल्टीप्लाई करूं तो ये मिले, तो three into minus one is minus three, सही है भाई। Three minus one is plus two, ये भी सही है, इसका मतलब मैंने सही किया है। तो मैं इसको लिख सकता हूं a square plus two a minus, sorry two a को मैं चेंज करूंगा, this is three a minus a one, लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, माइनस थ्री। देखो इन दोनों को सॉल्व करोगे वापस से टू ए पे पहुंच जाओगे, यानी यहाँ तक मैंने सही किया है। यहाँ से मैं ए कॉमन लेता हूँ, क्या बचेगा मेरे पास, this is a plus three. यहाँ से माइनस कॉमन लूंगा, क्या बचेगा, a plus three whole equal to zero. यहाँ पे ए प्लस थ्री मैं दोनों से कॉमन ले लेता हूँ, ये और ये कॉमन आ गया, यहाँ बचा मेरे पास ए और यहाँ बचा माइनस का वन होल इक्वल टू जीरो। यानी यहाँ से ए, ए की वैल्यू आ रही है मेरी माइनस का थ्री और यहाँ से ए की वैल्यू आ रही है मेरी प्लस का वन, ठीक है। ये चीज़ें क्लियर होगी आपको कि कैसे निकालते हैं, मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ। तो ए प्लस थ्री, अब मुझे पता है दो टर्म्स का प्रोडक्ट जीरो कब हो सकता है, या तो पहली टर्म जीरो हो या फिर दूसरी टर्म क्या हो, जीरो। यानी ए की वैल्यू क्या आएगी, या तो माइनस थ्री आएगी या फिर ए की वैल्यू क्या आएगी, प्लस का वन आएगी, ठीक है। <clears throat> तो अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, नेक्स्ट। <clears throat> अब मैंने ए किसको माना था, ए माना था एक्स स्क्वायर को, यानी यहां से मुझे मिल रहा है कि x square is equal to या तो माइनस थ्री होगा X square is equal to क्या होगा, या तो माइनस का 3 होगा या फिर x square is equal to क्या होगा, प्लस का 1 होगा। क्या होगा, प्लस का 1 होगा, ठीक है। क्या एक्स स्क्वायर मेरा माइनस थ्री हो सकता है? क्या एक्स स्क्वायर मेरा माइनस थ्री पॉसिबल है? आई थिंक किसी भी टर्म का स्क्वायर नेगेटिव नहीं हो सकता, ठीक है। हो सकता है किस कंडीशन में, जब आप कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ रहे हो, ठीक है। तो अगर मैं एक्स की वैल्यू निकालूं, ठीक है, तो यहाँ से तो सिंपल है, मुझे मिल जाएगा प्लस माइनस वन। क्या मिलेगा, प्लस माइनस वन, ठीक है। <clears throat> और यहाँ से क्या मिलेगा, x square is minus three कब हो सकता है, when this equal to root three iota, ये सुनो, ठीक है। मुझे x की वैल्यू निकालनी है तो x इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, root of minus three. Root of minus three मतलब माइनस का मतलब आयोटा, और ये हो जाएगा रूट थ्री, और साथ में प्लस माइनस, तो plus minus root three iota. But देखो मैंने यहाँ पे x और y, जब मैं कॉम्प्लेक्स नंबर को डिफाइन करता हूँ, मेरे पास होता है a प्लस आयोटा b, और मैं वहाँ डिफाइन करता हूँ कि a is a real number, b is also a real number, yes और नो। जो आयोटा मेरा होता है ये बताता है कि b मेरा इमेजिनरी पार्ट है, लेकिन b मेरा क्या होता है, b मेरा रियल नंबर ही होता है। कोई ना कोई नंबर होगा, कुछ भी पढ़ लो आप, ठीक है, वो हमेशा क्या मिलेगा आपको, रियल नंबर मिलेगा। जैसे यहाँ पे मैंने ये नंबर लिया हुआ है minus two plus two, two root three iota, minus two is a real number, yes और no, two root three is a real number, yes. ये आयोटा इसकी यूनिट लगी इमेजिनरी नंबर की, तो ये पूरा नंबर मेरा इमेजिनरी पार्ट बन जाता है। इमेजिनरी पार्ट क्या है, टू रूट थ्री, और ये टू रूट थ्री हमेशा क्या होता है, रियल नंबर होता है। तो क्या x की value plus minus root three iota possible है? क्या x की value plus minus root three iota possible है? नहीं है, ठीक है। तो एक चीज तो हमें यही मिल रही थी कि x square is equal to minus three, ठीक है। तो बच्चे बोलते सर माइनस हम कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ रहे हैं, हो सकती है, तो इसलिए मैंने आगे फर्दर सॉल्व करवाया कि plus minus root three iota आ गया। अब मुझे पता है x and y both are the real numbers, ये चीज ध्यान रखना जब भी आप कॉम्प्लेक्स नंबर डिफाइन करोगे कि z इज इक्वल टू मेरे प्लस a प्लस आयोटा b है, तो हम बोलेंगे कि a and b both are real numbers, b is not an imaginary number, ठीक है। ये आई लग गया तब ये इमेजिनरी पार्ट बना है, अदरवाइज ये इमेजिनरी नहीं था। A and b both are real number, it mean this value is not possible, ये वैल्यू मेरी पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब मेरी एक्स की वैल्यू क्या आएगी, प्लस माइनस वन आएगी। तो ये कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। <clears throat> अब x की वैल्यू प्लस माइनस वन है, यहां से मैं y की वैल्यू निकाल सकता हूं। मैंने y क्या निकाला था भाई, मैंने यहां से y निकाला था root three divide by x, तो ये निकाल लो, y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, root three divided by root three divide by मेरे पास क्या है x, और x क्या है प्लस माइनस वन, क्या है प्लस माइनस वन, तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी प्लस माइनस रूट थ्री, ठीक है। तो मेरा कॉम्प्लेक्स नंबर क्या बनेगा, मेरा कॉम्प्लेक्स नंबर बनेगा प्लस माइनस वन है यहाँ पे, यहाँ प्लस माइनस रूट थ्री है, it mean this number is the same जो मेरा आंसर था, ठीक है, यानी ऐसे भी निकालोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन तीनों में एक एक चीज़ ही कॉन्सेप्ट है, वो आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। फर्स्ट मेथड जब हमने किया तो हमें पता होना चाहिए ये पॉजिटिव कब आता है और नेगेटिव कब आता है। पॉजिटिव कब आएगा? जब दोनों या तो पॉजिटिव हो दोनों नेगेटिव हो, और नेगेटिव कब आएगा? जब एक पॉजिटिव एक नेगेटिव हो, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव हो, ठीक है। दोनों में से कोई एक नेगेटिव होगा तो मेरा ये जो प्रोडक्ट है वो हमेशा नेगेटिव मिलेगा। सेकंड जो मेथड हमने किया वहां पे मुझे क्या होना चाहिए, A plus B whole square कैसे बनाना है, इसकी आइडेंटिटी का कॉन्सेप्ट अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> तो वो कॉन्सेप्ट हम यहाँ यूज करेंगे। तो थर्ड जो हमने पार्ट किया, थर्ड पार्ट में हमें ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। तो ऐसा ना हो कि एक्स की वैल्यू मैं दो लेके बैठ जाऊं, ये भी है ये भी है, ठीक है। एक मैं इससे निकालूंगा तो फिर उल्टा निकलेगा, वाई की वैल्यू भी दो चार निकल जाएगी ना, क्योंकि इक्वेशन क्या है, इक्वेशन मेरी बन रही है बाई क्वाड्रेटिक, यानी पावर फोर है, इसका मतलब इसके चार रूट आने वाले हैं, दो ही आ गए दो ही आ गए, तो जो दो तो पॉसिबल नहीं है, तो बाकी दो मैं यूज कर रहा हूँ, तो इन दो से मेरे दो रूट और निकल जाएंगे वाई के, ठीक है। तो मैं इसका रूट निकाल सकता हूँ, ठीक है। तो I think जितने मेथड होते थे स्क्वायर रूट निकालने के मैंने आपको बता दिए हैं, होप सो आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा, कुछ प्रॉब्लम्स हैं, कुछ और डाउट्स हैं आपके, ठीक है, तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं, ठीक है, वो डाउट्स आपके सोल्व किए जाएंगे। अभी के लिए thank you.